सब्सक्राइब कीजिए वाइपी न्यूज इंडिया यूट्यूब चैनल को वीडियो की नॉटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें नमस्कार मित्रों मैं नितीश भारदवाज आज सुबा से मुझे बहुत सारे अपने मित्र मेरे फैन्स और मीडिया के मित्र फोन करके पूछ रहे हैं कि क्या आज की कोरोना की स्थिती में इस इस आपदा में महा भारत प्रासंगिक है क्या महा भारत का कोई एक पन्ना ऐसा है कोई एक प्रिष्ठ ऐसा है जिससे हम कोई सीख ले सके तो मित्रों है वो कौन सा प्रिष्ट है वो अध्याय है आदि पर्व के अंत में जब महराज धितराष्ट्र पांडवों को खांडव वन देते है बंजर धर्ती और एक वन अरण्य और कहते हैं जाओ अपनी नवीन शुरुवात करो अपना अपना जो नवीन राज्य है उसकी शुरुवात वहाँ से करो वहाँ बंजर धर्ती है और खांडव वन है खांडव वन जो आज का मेरट है उसका नाम खांडव इसलिए था कि खांड मतलब मधू स्वीट उसमें महुआ के बहुत सारे पेड थे और महुआ के पेड आप जानते हैं जब उसके फूल आते हैं तो पूरा आसमंत जो है वातावरन जो है वो मधूर मधूरता से भर जाता है ये वन एक्शुमती नदी के किनारे पर था वहाँ बहुत सारे प्राणी पशु पक्शी साप कच्छुए मचली जलाशे सब कुछ था और उसके राजा थे राजा तक्षक नाग राज तक्षक तो जब ये दिया तो अरजुन और कृष्ण वहाँ चले गए और सोच रहे थे अरजुन पूछ रहे थे कि अब क्या करें इसको कैसे करें ये तो वन है बंजर धरती है ये वन की भूमी भी अपने को चाहिए लेकिन इसको कैसे करें यहाँ पे कैसे हम इंदरप्रस्त बनाएंगे तो अगनी देव उनके पास आये और उन्हेंने कहा कि मैं साथ बार प्रयास कर चुका हूँ इस वन को जलाने का और ये जो राजा तक्षक हैं जो यहां रहते हैं नागराज इनके मित्र हैं परमित्र हैं इंदरदेव जब भी मैं अगनी के रूप में इसको प्रजवलित करना चाहता हूँ इंदरदेव वरुन की वर्षा कर देते हैं और उसको आपको बुझा देते हैं तो आप मेरी मदद करें ये मेरे लिए आवश्यक है करना तो अरजुन ने सोचा मैं भी तो यही सोच रहा था कि ये जो वन है ये जल जाए तो मुझे और भूमी मिल जाएगी जिस पर इंदरदेव खड़ा होगा बड़े-बड़े महल खड़े होंगे तो उन्होंने वरुन देव की आराधना की कृष्न के कहने पर वरुन देव प्रसन हो गए और वरुन देव ने कहा कि क्या चाहिए उन्होंने कहा मुझे एक ऐसा धनुष्य चाहिए जिस पर बान लगाते ही जहां मेरा बान जाना चाहिए वही जाए एक अलोकिक दिव्य धनुष्य चाहिए फिर मुझे दो तरकश चाहिए अक्षई या तरकश जिसके बान कभी खतम ही ना हो और एक ऐसा रत चाहिए जो मन की गती से भी तेज दोड़े तो वरुन देव ने उनको गांडी धनुश दिया अक्षई तरकश दिये दो और वो अलौकिक रत दिया जिसको बाद में आपने महा भारत के भारती युद्ध में देखा जिसका सारथ्य किया स्वयम भगवान कृष्ण ने फिर जब ये मिला तो उन्होंने अगनी से कहा अगनी देव आप इसको भस्म कीजिए अगनी देव ने जब उसको वन को भस्म किया तब तक्षक राज महा नाग राज तक्षक महा पर नहीं थे वो कुरुक्षेत्र गय थे सारे पशु पक्षी उसमें से हाहाकार मच गया जलने लगे लोगों के पैर जल रहे है प्राणियों के पक्षियों के पंक जल रहे है गर्दन जल रही है आँख जल रही है बसमसात होने लगा सब कुछ पक्षी उड़ने लगे जैसे ही प्राणी भागने लगे पक्षी उड़ने लगे अरजुन ने अक्षय तरकष से बान निकाल कर उस गती से गांडीर से बान चलाए कि सब को मार दिया संगहार कर दिया पूरा सब कुछ जल गया उसमें जलाषय थे उसका पानी पानी जलाषय का पानी सूख गया कच्छुए मर गए मचलिया मर गई सब कुछ मर गए पेर पौधे जल गए तक्षक का बेटा अश्वसेन मय नाम का असुर जिसके माध्यम से जिसकी सहायता से कृष्ण जी ने मय सभा बनाई इंदरप्रस्थ में बाद में और चार पंची इतने ही बचे छे लोग उसके उपर इंदरप्रस्थ खड़ा हुआ निर्मान हुआ लेकिन प्रतिशोद की ज्वाला में तक्षक दहक रहा था प्रतिशोद लेना चाह रहा था उरुका भारती युद्ध खतम होने तक रुका पांडव स्वर्गा रोहन पर चले गए तब तक रुका राजा परिक्षित बना हस्तिनापुर का तब जाकर तक्षक ने उसे काटा दंश किया डंख मारा और राजा परिक्षित मर गया अपने पिता को मरदा हुआ देख प्रतिशोद की ज्वाला में धदक उठा उसका बेटा जनमेजए उसने एक ऐसा यग्या याग यग्या का अरंब किया पूरे आरिया वर्थ से हर वन से नईमी शारन्य काम्यक वन दंडकारन्य हर वन से उसने सर्पों को एकत्रित करके उस अगनी में यग्या के डाल दिया मार दिया उसको उस क्रोध को देखकर रिशी वैशम पायन ने उसे बिठाया और जनमेजए को महाभारत की कथा सुनाना अरंब किया उसका प्रयोजन कई प्रयोजन थे जीवन यापन कैसे करना है कलियुग में जीवन यापन कैसे करना है ये वो राजा जनमेजए को बताना चाह रहे थे शान्ती से कैसे जीवन यापन करना है प्रतिशोद का अंत नहीं है आज क्या हम यही नहीं कर रहे है आज जहां पूरा हारत लॉकडाउन में है सडक पर कोई नहीं है ना कोई वाहन है ना मनुष्य है इकका दुक्का छोड़कर जो डंडे खा रहा है आज देखिए दिल्ली के बाहर यूपी के रोड पर हर्याना की रोड पर नील गाये दिख रही है आज आपको सांबर दिख रहे है और अपने राष्ट्रिय महामारगों को बनाया है आज हम यही कर रहे है पेडों को काट रहे है अना धुन काट रहे है कोई पेड लगा नहीं रहा है यह रुकना चाहिए यदि यह नहीं रुका यह सीख है महाभारत की इस अध्याय की खांडववन के अध्याय की यह प्रासंगिक है आज के लिए यदि यह नहीं रुका तो जिस दिन प्रकृती का कोप होगा प्रकृती मात्र एक छोटी सी करवट लेगी बस थोड़ी सी इतनी सी बस वो रिक्टर स्केल होगा दस और जिस तरह से डाइनासोर्स का युग खतम हो गया समाप्त हो गया यह मानवववन्ष समाप्त हो जाएगा कुछ नहीं बचेगा महाभारत के इस खांडववन इस अध्याय का इस कहानी की प्रासंगिकता यह है कि आज हम सीख लें प्रकृती के साथ संतुलन बना के रहना सीख लें उसकी हार्मनी में जीना सीख लें पशू, पक्षी, प्राणी, तितलियां, मदुमक्खियां हर एक जीव उसके जीवन का आदर सम्मान करना सीख लें को एक्जिस्टन्स सीख लें लेट एंड लिव की भावना को सीख लें हमको विकास चाहिए है विकास किसको नहीं चाहिए हमको प्रगत्शील बनना है लेकिन उसके साथ में इन सब की भी रक्षा करनी है यदि हमने ये नहीं किया इन सब की रक्षा नहीं की इनके साथ मिल जुल कर रहना नहीं सीखा तो प्रकृती सुनामी भेज देगी खुकंप भेज देगी और बहुत अगर कुरुद्ध हो गई प्रकृती तो बस रिक्टर स्केल पर दस की एक करवट और आप और हम समापत इसके लिए आज इस लॉकडाउन में ध्यान कीजिए मेडिटेशन कीजिए अपने अंदर जहांक कर देखिए हम क्या कर सकते हैं हम कहां गलत थे और वो नया आचरण दिखाईए इस लॉकडाउन के बाद हमको नवीन भारत का निर्मान करने का ये सुनेरा अफसर है इसलिए मानिया प्रधान मंत्री जी के जो दो की वर्ड्स हैं दो सैयम और संकल्प उसके साथ में मैं जोड़ना चा रहा हूँ स्वाध्याए स्वाध्याए करना है हमको ताकि हम एक बहतर इंसान बने बहतर मनुष्य बने जो प्रेम करना जानता है जो शानत रहना जानता है यहाँ पर आज यह जो अपने अगल बगल में शानती है कोई हौन नहीं बजा रहा है पैंपूँ पैंपूँ यह जो शानती है इस शानती से प्रेम करना सीखिए इस शानती को अपने रिदय में अपने मस्तिश्क में अपने रिदय में लाना सीखिए ताकि हम इसी शांती को लॉकडाउन के बाद अपने अगल बगल में वातावरण में प्रसारित कर सकें उससे ये मनुष्य वंश शांत होगा इसी में मनुष्यता का भला है स्वाध्याय करना है हमको ताकि हम एक बहतर इनसान बने बहतर मनुष्य बने जो प्रेम करना जानता है जो शांत रहना जानता है यहाँ पर आज यह जो अपने अगल बगल में शांती है कोई हौन नहीं बजा रहा है पैंपूँ पैंपूँ यह जो शांती है इस शान्ती से प्रेम करना सीखिए इस शान्ती को अपने रिदय में अपने मस्तिश्क में अपने रिदय में लाना सीखिए ताकि हम इसी शान्ती को लॉकडाउन के बाद अपने अगल बगल में वातावरण में प्रसारित कर सकें उससे ये मनुष्यवंश शान्त होगा इसी में मनुष्यता कभ़ला है इतना मैंने समझा है ये मैं करना चाहता हूँ और आप सबसे अपील करता हूँ निवेदन करता हूँ करबद निवेदन करता हूँ कि ये कीजिए सेयम, संकल्प और स्वाध्याए Namaskar